देखिए, सीबीआई मोदी के हाथ में है, ये सिद्धरामैया को फंसाना चाहते हैं, शिव कुमार को ऑलरेडी फंसाए हुए हैं। इनको लोगों के पास जाके वोट लेके आने की हिम्मत नहीं। मर्द के बच्चे हो, मैदान में आओ। ये सीबीआई, ईडी, ये मर्द के बच्चे करने का काम नहीं है। तुमको हिम्मत है, मैदान में आओ, लोगों के सामने मुद्दा रखो, इलेक्शन से आओ, मशीन निकालो, बैलेट पे आओ। बैलेट पे आने क्यों डर रहे तुम? सील दबाना नहीं चाहिए हमको, गूटा मारना है। बैलेट दो, तुमको देश की जनता दिखाएगी।
आपको लगता है सीबीआई का भी ये टैक्टिक्स है सीएम को फंसाने के लिए?
बिल्कुल टैक्टिस क्या है भाई, सीबीआई वाले बेचारे मजबूर है। मैं अगर यहाँ पे अटेंडर को अगर बुलाया, वही आओ, आ गया, जाओ, गया, वही सीबीआई है।
मुडा मामला दरअसल आपकी नज़र में क्या है? क्या आपको लगता है कोई घोटाला हुआ ही नहीं?
कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। जमीन उसकी बीवी की है, बीजेपी वाले ही दिए इस साइड। सिद्धरामैया अलर्ट किया क्या? वो कहीं साइन डाला, मेरी बीवी को साइड दो। अरे बीजेपी के ज़माने में साइटान दिया उसको, आप दे डाल के आप पूछ रहे ले लिया, ले लिया, ले लिया। अरे उस वक्त दिए सो आप है, केस इन पे होना है, इंक्वायरी इन पे होना है। तुम दिए क्यों, काय को दिए, ये ज़मीन किसकी थी, कैसा मिला? उसके बजाय तुम उल्टा सिद्धरामैया को नोटिस दे रहे हो। और अनफॉर्चुनेटली सिद्धरामैया हाईकोर्ट को भी जाने की ज़रूरत नहीं थी। वो केस डाले, आओ देख ले, इंक्वायरी कर ले, तो मैं हाईकोर्ट को जाने की मुझे ज़रूरत नहीं। सिद्धरामैया अगर खामोश बैठते तो मामला और दूसरा होता। भाई स्टेट का चीफ मिनिस्टर है वो, साढ़े तीन एकड़ ज़मीन को लेने के लिए पूरी स्टेट का मालिक है वो, कॉम्पनसेशन देने वाला है वो, मांगने वाला नहीं है। तो स-, मोदी के ऊपर जो आया उसको किससे जांच कराना? बैंक जो है इलेक्शन में जो है फंड लिए ना, वो कि इलेक्ट्रो बॉन्ड वो किससे कराते? लोकायुक्ता को देते क्या? यहाँ यहाँ दो ना, वो दे दो, लोकायुक्त को दो। तुमना जो पसंद आ रहा तुम्हें कर रहे, इनको जो पसंद आ रहा ये कर रहे। जरूरी है वही सरकारी अधिकारी है वो, अगर वो इंक्वायरी कर रहा है तो करने दो।
खैर हमको ऊपर ऐसे कोई इंक्वायरी अभी आई नहीं, हमको इसका अनुभव भी नहीं है। <laughs> ये सब हमको नए चीज़ लगते हैं। ये जब ऑफिसर कर रहा तो उसको आप इस तरह से लैंग्वेज, फिल्ती लैंग्वेज, डराना, मैं तुझे देख लेता हूँ, अरे इसका माना क्या है भाई, तुम चीफ मिनिस्टर है दो बार। अगर उस वक्त कुमार साहब ने कहते ठीक है मैं वेलकम करता हूँ, इंक्वायरी करने दो, ऑफिसर है वो, हाँ ऑनेस्ट ऑफिसर है चंद्रशेखर। खैर मैं तो मंत्री छोड़ के 20 साल हो गए, लेकिन जब हम ऑफिसरों का सुनते हैं देखते हैं तो पता चलता है कौन कितना ऑनेस्ट है, कौन कितना करप्ट है। लेकिन karnataka की पुलिस india में सुपीरियर पुलिस है, मुझे इस बात का गर्व है। हमारे यहाँ की पुलिस जो है यूपी की पुलिस की तरह नहीं है। Karnataka police is a very good police and whatever they do they will do really. अब दर्शन जैसा बड़ा एक्टर देखिए जेल में नहीं है। पुलिस वाले कभी जो है एक आध दो कभी भूल चूक के हो जाता है, लेकिन बाई एंड लार्ज ये कुमार स्वामी को अभी भी वक्त है कि वो बोले कि नहीं मेरी गलती हो गई, मैं माफ़ी चाहता हूँ, Chandrashekhar ji please excuse me, किस्सा ख़त्म। देखिए मदरसा इसको समझिए, वहाँ पढ़ाते क्या है, इंसान को इंसान समझना, यही वहाँ तालीम होती है। ये गलत है क्या? आदमी को आदमी समझो, हर एक से प्यार करो, जानवर तक अगर है उसको भी आप प्यार से बर्ताव करो, तो वो चीज़ वहाँ पढ़ाई जाती है। हाँ, मदरसा एजुकेशन के अंदर इंग्लिश एजुकेशन इन्वॉल्व करना चाहते हैं, वेलकम, कंप्यूटर साइंस वेलकम, अच्छी चीज़ है, करो। उसके बजाय आप मदरसा ही ना को, अब संस्कृत पाठशाला है उसको आप बैन कर सकते क्या? नहीं। हालांकि मैं बोलता हूँ सबको संस्कृत सिखाओ, उसके बारे में आप क्यों नहीं बोलते? पहले एक दौर था संस्कृत दूसरा सिखा तो उसको जान से मार देते थे, वो चीज़ तो नहीं है मदरसे में। एक हिंदू का बच्चा भी आएगा वो भी सीखना चाहता है, yes he can go and study there, there is no restriction for him.
मस्जिद है, उसके अंदर कोई हिंदू जाना चाहता है, पाक साफ है, यस ही कैन गो, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है उसके लिए। वो खुदा का घर है, वो घर का मालिक अल्लाह है। किसकी ज़मीन?
किसान।
कौन किसान जाके वो आपको बोले थे क्या? अरे किसान के पास ज़मीन लिया कौन? लैंड रिफॉर्म्स एक्ट में क्लियर कट है, जिसके नाम पे पानी है ज़मीन उसकी है। इन धरना बैठ के क्या फायदा? गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट जो देना karnataka को मादा ही नहीं हो रहा, धरना बैठे साढ़े चार लाख रुपए इनकम टैक्स यहाँ से ले रहे, सिर्फ पचास हजार हमको वापस दे रहे, आप धरना बैठे। मोदी के खिलाफ बात करने के लिए आप जो है पता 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 डरते हो। यहाँ सिद्धरामैया फ्री में मिला बोल के जो हो ना बोल रहे, धरना नहीं, काम नहीं है तो जो है तो अच्छा काम दूसरा मैं देता हूँ, आओ। इसलिए किसानों की ज़मीन किसानों के पास रहेगी। जहां पर किसानों के लिए उनका रिकॉर्ड अगर ठीक करने के लिए अगर कुछ रिकॉर्ड मांग रहे हैं तो नोटिस दिए हैं, तो किसान और गवर्नमेंट के बीच में है। गवर्नमेंट कोई नोटिस दिया क्या तुम्हारी ज़मीन एविक्ट करो बोल के? नहीं भाई, तुम्हारा रिकॉर्ड्स ले ले के दो बोले तो इसका मतलब क्या है? हमारा सब ये ऐसा पानी है, ये किस्सा खत्म। अब ये भी गवर्नमेंट जो है ये भी डर के जो है हम नोटिस वापस ले रहे, कहीं को दिए वो तो बोलो ना आप। उनका रिकॉर्ड देने के लिए, देखने के लिए नोटिस दिए हैं, उसे वापस लेने की क्या जरूरत है? फिर ये ज़मीन परमानेंटली उसी की है, एनओसी तो आप दे सकते हैं ना। अभी एनओसी देने की भी जरूरत नहीं है। एक बार अगर पानी आ गया किस्सा खत्म है। लैंड रिफॉर्म्स एक्ट के अंदर वंस अगर पानी में नाम आ गया, वो जमीन का मालिक वही है। ये आज से नहीं, देवराज अर्ज करके गए हैं ये।
पॉलिटिकल स्टंट है सर।
बिल्कुल। देखिए, जो मोदी साहब लाया है वो वक्फ की भलाई के लिए नहीं लाया है, मुसलमानों के लिए छेड़छाड़ के लिए लाया है। उनका नज़रिया अगर वक्फ बोर्ड में कुछ भलाई करना हो, मुस्लिम पर्सनल बोर्ड को छोड़िए, वो भी जिस तरह से अवाम के अंदर उतरना था नहीं उतरे, उन्होंने भी जो है एयर कंडीशन रूम में बैठ के ही कर रहे हैं।
पूरे नुमाइंदों को पूरे हिंदुस्तान से लिए नहीं, चुने हुए लोग हैं उसमें, मैं उसके बारे में नहीं जाता। लेकिन दानिश्वर हैं मुसलमानों में, मोदी बुला के उनसे पूछते वे वक्फ में ये खामियां हैं, ये खामियां हैं, इसको किस तरह से ठीक कर सकते। आप बोलिए, ये काम मोदी किए नहीं। उन्होंने जो है अपना एक लॉ डिपार्टमेंट में बिल बना दिए, जो संघ परिवार चाहती थी वही मोदी चाह रहे हैं। उसके अंदर जो है दो हिंदू मेंबर होंगे, क्या ज़रूरत है? अब जो है एंडोनमेंट है, हिंदू दत्ती है, उसमें कोई मुसलमान है क्या? तिरुपति टेम्पल में कोई मुस्लिम ट्रस्टी है क्या? त्रिवेंद्रम पद्मनाभ देवालय, हजारों करोड़ का खजाना वहाँ है, उसके लिए कोई मुस्लिम ट्रस्टी है क्या? उसके बारे में गवर्नमेंट कुछ आप बोल सकती क्या? हिम्मत नहीं। तिरुपति का पैसा क्या हो रहा, तिरुपति के लड्डू के बारे में अभी तक मोदी के मुंह में वही लड्डू रख लेके बैठे, अब तक जुबान नहीं खोले। सुप्रीम कोर्ट जो है जबरदस्त बोली है, इसको जो है पॉलिटिक्स मत करो बोल के। तो आज मोदी जी से यही कहना है हमारा कि हमको जो वक्फ बोर्ड 95 में बना है, इसमें कुछ आप तरमीम करना चाहते हैं, दानिश्वरों को बुलाइए, उनकी राय लीजिए, जो मुस्लिम चाहती है वो कीजिए। अब मैं शादी होना चाह रहा हूँ, मेरी पसंद की लड़की को मैं वो तो बोलता नहीं ये नहीं ये लड़की को तुम हो, अरे तुम्हारी पसंद की लड़की को मैं बीवी बनाऊं या मेरी पसंद की लड़की को बीवी बनाऊं, ये ज़बरदस्ती है ये। तो ये जो है अनफॉर्चुनेटली मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड भी बोलने में जो है भुखला गए हैं। उनको बोलना चाहिए वक्फ क्या है। वक्फ जो है कोई गवर्नमेंट से दिया हुआ नहीं है, ये हजार साल बारह सौ साल से है। मुस्लिम राजा, कई जगह हिंदू राजा भी जो है वक्फ किए हैं। उस वक्त जो है हालात इस तरह के नहीं थे मुल्क के अंदर। तो ये हालात जो है बिगाड़ने के लिए इलेक्शन में इनको कोई मुद्दा राम मंदिर हो गया, हिजाब हो गया, तीन तलाक हो गए, अब बचा नहीं, अब एक ही तलाक बचा है वक्फ बोर्ड का, अब वो लेके पीछे पड़े हुए हैं ये।